वेल्कम बेक टो माई चैनल आज मैं फ्रेंड्स आपको एक लड़कियों में कोमन चीज के बारे में बताने जा रही हूँ जैसे कि मेरी प्रेग्नेंसी के बाद में जब मेरा पहली बेवी थी तो उसके बाद मेरे चेरे पर यह पिग्मेंटेशन हो गए थी बहुत ज़्यादा पहले यह नोस पर शुरू हुआ था और फिर यह ऐसे ऐसे यहां तक आ चुका था और यहां भी हलका हलका हो रहा था और इधर तो बहुत ज़्यादा था इधर देखे हलका कम हो गया है और चिन पे भी लाइट था तो फ्रेंड्स मैंने पहले साइरस हेल्दी डाइट साइरस का मैंने तो साल तक डाइट फोलो की फिर उससे मेरे को यह था कि लाइट हो गया था मगर पूरा नहीं गया था मैं चिया सीट्स भी लेती थी मैं सिलमन पाउडर भी खाती थी और मैं सैलेट का भी एक बोल भर की लेती दुपैर को भी और साम को भी बस ये था कि यहलका लाइट हो गया था यहलका लाइट हो गया था मगर गया नहीं है तो अभी मैंने यूट्यूबपे वैसे ही मैं इस वीडियो देख रहE थी क्योंकि जब चेरे पे कुछ होता है तो वर एक कोई को टैंसन हो जाती है कि क्या करें अब कैसे हमारी pigmentation जाएगी तो वैसे करते करते मुझे ये गाइनोवेदा का ये प्रोडेक्ट दिखा तो इसमें हरिद्रा खंडा गाइनोवेदा तो ये मैंने सोचा कि जब सब कुछ ट्राइक कर लिया है डॉक्टर को तो खेर मैंने नहीं दिखाया क्योंकि सब बोलते हैं कि डॉक्टर ट्रेट्मेंट से नहीं जाता नहीं जाता नहीं जाता तो इसलिए मैंने वो healthy Cyrus diet follow की थी क्योंकि मैंने baby भी deliver हुआ था मेरा तो उसके तुरंद बाद से मैंने वो diet follow करना शुरू कर दिया था उसके बाद friends मैंने ये दो महीने से ले रही हुँ है अभी दो महीने पूरे नहीं हुए है अभी इसमें ये 10 या 12 टेबलेट बची होंगी दो महीने होने में ओलमोट सारी खाली हो चुकी है इसमें 240 गोली आती है और ये मैंने रोज सुबह खाना खाने से पहले मतलब कि breakfast से पहले और सामको डिनर से पहले ये दो टेबलेट मैंने खाई है इससे क्या हुआ है कि जैसे पहले मेरा diet करने से light हो जाता था तो इससे light तो हुआ है क्योंकि diet मैं भी follow कर रही हूँ मैं diet नहीं छोड़ रही हूँ मैं जैसे पहले करती थी वैं बैसे diet follow कर रही हूँ क्योंकि pigmentation मुझे निकालना है जड़ से तो अब ये दीगे फ्रेंस यहां से ये जाने लगा है ये नोस तो पूरा किलियर हो गया है फ्रेंस और भी साइटों से जाने लगा है बस ये जो ये पिंपल भी होए थे ना मुझे तो ये पिंपल के मार्क्स ज्यादा दिख रहे हैं थे इदर हैं अबंगर ये पिंबेटिये हो फ्रेंट्स ये को किलियर होने लगाए है इसके साथ में ये मंजस्था बटी आती है न tensor理 ले टीँ या से कि वेलनस के लिए मैं ये भी ले रही हो प्रेंसं और इसकी भी दो टैबलेट मैं सुभे लेती हूं और दो टेड़ेट डिनर करने इसके पहले लेती हूं और इसी के साथ साथ मैं जैसे कि मैं बेजिटेरियन हो तो मैं ओमेगा-3 नहीं ले सकती जो नोनवेस ब्याला आता है तो फ्लेक्सिट ओयल का कैपसूल खाती हूं मैं वो मैंने फ्लिफ कार्ट से मंगाया था तो मैं फ्ल निचेरियन से ही हुएं तो उससे बैग में भी बहुत पहले लेती हूं और वहने होर पूरणिर कर दी है इससे में बहुत ज़्यादा टेबलेट है क्योंकि यह मैंने पहले मंगाया था एक महीना मैंने पहले इसको ही खाया फिर एक महीना बाद मैंने इसको मंगाया क्योंकि मेरे को पहले इसका नहीं पता था तो फिर मैंने जब देखा सर्च किया तो पता चला कि इसके साथ किसको भी खाना ह तो दोनों अगर एक साथ मिल जाते हैं तो अच्छा बेनिफिट मिलता है एक मैंने इसका आता है न विटामिन सी हरीदरा खंडा का विटामिन सी आता है आमला टेबलेट वो भी ओडर की है अभी मैंने खाई नहीं है जैसे मैं खाऊंगी तो उसका रिव्यू भी आपसे सेर कर मेरे को हो करने देखिए अर्म तो मेरे को रहे मागर बहुत अब बेटा आ गया है बीच में गिसमें जैसे फ्रेंट में वह टैप्छिट्स सुरू करूंगी तो मैं आपको इसका रिवियू भी तूंगी की मेरे इसकी पे उने कैसे डाल ऐए तो आप भी इसको फ्रिदरा ख बस यह मैंने इसलिए सेर किया है friends कि इससे मेरे को अराम है कि जो मेरे से और भी है वो परिसान हो रहे होंगे तो वो भी इसको खा सकते हैं जिससे उनको भी अराम हो जाए friends यह मेरे बेटा परिसान करता है friends तेंक यू आप भी देखिए अगर आपको टोबलम है आप भी एक बार जब सब कुछ कर लिया है तो यह भी ट्राइ करके देखे फ्रेंड्स क्या पता इससे ठीक हो जाए थैंक यू फ्रेंड्स थैंक यू पूर वर्चिंग